Hello everyone, welcome to Elitesgrid. So today we are back again with new video and आज की वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें हम बात करने वाले हैं सारे इंपॉर्टेंट कॉलेजेस के लिए जो CAT से पहले ही डेडलाइन उनका ओवर हो जाएगा। एंड इन केस आपने इनका फॉर्म नहीं भरा तो इट ऑटोमेटिकली मीन्स दैट आप दोबारा से मौका आपको मिलेगा नहीं इसका फॉर्म भरने के लिए। तो कोई चांस ना लेते हुए कौन से कॉलेजेस का फॉर्म आपको भर देना चाहिए, क्या कट ऑफ्स का सिनेरियो है सो दैट आपको आइडिया लग जाए किस स्टूडेंट को वो फॉर्म जो है वो भर ही देना चाहिए एंड कौन से कॉलेजेस के लिए एक्सटेंशन का पॉसिबिलिटी है, ये सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे। ये वीडियो मतलब एक ही वीडियो में आपको सब चीज़ का इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा आपके लिए। ओवरऑल लॉन्ग रन में ये अच्छा रहेगा पूरा प्लान करने के लिए कि क्या आपके लिए बेटर रहेगा, कौन सा कॉलेज आपके लिए बेटर सूटेड रहेगा। ठीक है, so first of all if we talk about the most important college, सबसे पहले आपके पास में आता है एमडीआई गुड़गांव, एमडीआई गुरुग्राम और गुड़गांव। मुर्शिदाबाद के बारे में हम यहाँ पे बात नहीं कर रहे, स्ट्रिक्टली हम लोग एमडीआई गुड़गांव के ऊपर फोकस करेंगे। एमडीआई गुड़गांव ये वाले प्रोग्राम जो है वो ऑफर करता है PGDM, PGDM HRM, PGDM IB and PGDM business analytics. आपका ये जो फॉर्म है ये दोबारा से ओपन नहीं होता। रिसेंट अगर ईयर्स का सिनेरियो लेके चले, around last nine nine to ten years से ये एक बार भी CAT के बाद ओपन नहीं हुआ। इसका जो लास्ट डेट है to fill the form is twenty second November twenty twenty four till five P M. ये बात भूल मत जाइएगा कि पाँच बजे तक ही आप इसका फॉर्म जो है भर सकते हो, उसके बाद में नहीं, ये नहीं ओपन होगा। अच्छा ऑप्शन है बहुत ज़्यादा, इसको छोड़ना नहीं चाहिए। अब क्योंकि एमडीआई ने रिसेंट ईयर्स में वो धीरे धीरे CAT से हटके प्रोफाइल के ऊपर फोकस करने लगा है, तो उसके चलते क्या हुआ, अर्लियर इसके कट ऑफ्स रहती थी 97, 97.5 के क्लोज, फिर कुछ ईयर्स के बाद में एक दो साल और निकला 96 पहुंचा, फिर 95, अब 92, 93 पे भी कॉल्स आ रही हैं। अब थोड़ा थोड़ा वेटेज वो बढ़ा रहे हैं बाकी चीज़ों के ऊपर, प्रोफाइल के ऊपर, तो शायद इस ईयर 90, 91 परसेंटाइल पे भी आपको कॉल्स एक्सपेक्टेड हों। बट एक चीज़ आपके मन में ज़रूर आ रहा होगा कि यार लास्ट ईयर कुछ प्रॉब्लम क्रिएट हो गया था, एमडीआई ने जो सीट्स ऑफर करी थी वो सारी के सारी एब्जॉर्ब नहीं हो पाई। तो हुआ क्या कि कुछ स्टूडेंट्स को सीट ऑफर किया गया था बट सीट्स एम्प्टी नहीं हुई, तो इस वजह से उन स्टूडेंट्स को 2025 से 2027 का जो एमबीए प्रोग्राम है उसके अंदर उन्होंने पीजीडीएम प्रोग्राम के अंदर अपग्रेड दे दिया। जो लोगों का बिजनेस एनालिटिक्स या आईबी या एचआर कुछ कन्वर्ट हुआ था वो वहाँ पे फाइनल कन्वर्ट में नहीं आ पाए क्योंकि सीट अवेलेबिलिटी नहीं था, तो उनको 2025 और 2025 से लेकर 2027 के प्रोग्राम के लिए एडमिशन ऑफर कर दिया गया। अब उससे क्या होगा, कुछ सीट्स आपके लिए कम ज़रूर हो गई हैं, बट क्योंकि ओवरऑल प्रोफाइल के ऊपर भी फोकस है और वो बहुत ज़्यादा नंबर ऑफ सीट्स नहीं है, जो लोगों ने जिनको एमडीआई का एडमिशन मिला वो लोग भी ट्राई करेंगे बेटर ऑप्शंस के लिए, तो बहुत ज़्यादा डिफरेंस क्रिएट नहीं होने वाला। डेफिनेटली इंपैक्ट रहेगा बट बहुत ज़्यादा डिफरेंस क्रिएट नहीं होगा। तो कट ऑफ आप 90, 91, 92 परसेंटाइल के आसपास सोच के चल सकते हो। स्पेशली उन स्टूडेंट्स को एडवांटेज यहाँ पे ज़्यादा है जिनका प्रोफाइल अच्छा होगा।
अगर आपकी प्रोफाइल नॉर्मल है, आप 97, 98, 99 की रेंज में स्कोर कर रहे हो तो आपके लिए अच्छा स्कोप जो है वो बन जाता है। तो डेफिनेटली अगर आपका मॉक में एक दो बार भी 50 प्लस मार्क्स गए हों, ईजी मॉक्स की बात करूँ या आई एम एस मॉक्स की बात करूँ, अगर आपका एक दो बार भी 50 प्लस गया होगा तो आप चांस ले सकते हो ज़रूर। इस कॉलेज के फॉर्म के साथ आपको छोड़ना नहीं चाहिए। अब इन केस आपका कभी भी फोर्टी प्लस भी क्रॉस नहीं किया, बट आप एक रिस्क लेना चाहते हो, आपको मनी मैनेजमेंट का कोई दिक्कत नहीं है, तो डेफिनेटली आपको चांस लेना चाहिए, क्योंकि CAT के दिन आप कैसा परफॉर्मेंस दे दोगे ना तो ये मैं प्रिडिक्ट कर सकता हूँ, ना तो ये आप प्रिडिक्ट कर सकते हो। आपका बेस्ट अटैम्प्ट CAT के दिन पे हो सकता है। तो अगर आप चांस लेना चाहते हो, एमडीआई एक ऐसा ऑप्शन है कि आप डेफिनेटली इसको कंसिडर कर सकते हो कि हाँ मैं इसका फॉर्म भरूँ, एंड इसके सारे ही प्रोग्राम्स टॉप नोच प्रोग्राम्स हैं। अगर आप प्लान कर रहे हो तो MDI can be one of the choice जिसके लिए आप आगे प्रोसीड करो, ठीक है। देन uh, अगर मैं फॉर्म फीस का बात करूँ, अगर आप ओनली एमडीआई गुड़गांव के लिए फिल कर रहे हो that will be three thousand, and अगर एमडीआई मुर्शिदाबाद, इसके बारे में हम ज़्यादा बात नहीं कर रहे हैं, अगर आप कंबाइंड रख रहे हो तो आप थ्री फाइव नाइन जीरो के थ्रू दोनों के दोनों प्रोग्राम्स में अप्लाई कर सकते हो। मेरे अकॉर्डिंग इसका नीड नहीं है। अगर आप टीयर वन इंस्टीट्यूट्स के बारे में बात करें तो आप डायरेक्टली एमडीआई गुड़गांव के लिए फिल करें and that is all. Murshidabad अभी उतना उस लेवल पे नहीं पहुंचा है कि जिसको हम अभी से कंसिडर करने के बारे में सोचें, ठीक है। देन सिमिलरली अच्छा एक चीज़ और आपको ध्यान में uh, आ जाए, अभी क्लियर हो जाए कि जीमैट के थ्रू अगर आप एडमिशन लेना चाहते हो एमडीआई में तो लास्ट ईयर से ये बंद कर दिया गया है। जीमैट के थ्रू ओनली एनआरआई स्टूडेंट्स जो फॉरेनर्स हैं वो लोग एडमिशन ले सकते हैं, बट अगर आप इंडियन सिटीज़न हो तो आप जीमैट के थ्रू एडमिशन नहीं ले सकते हो एमडीआई में। एमडीआई ओनली CAT एक्सेप्ट करता है for Indian students. Similarly eligibility conditions आप यहाँ पे रीड कर सकते हो। Online application will be available till Friday twenty twenty two November twenty twenty four till five P M. ये चीज़ भूल मत जाना, ऐसा ना हो इस चीज़ के चलते आपका फॉर्म ही मिस हो जाए, ठीक है। Then if we move further, P G D M I B इसके रिगार्डिंग डिटेल्स अवेलेबल हैं। If you want to read you can stop the video here and you will be able to read it as well. अच्छा एक चीज़ और, अगर आपने CAT का यूज़र आईडी गलत डाल दी एमडीआई का फॉर्म भरते हुए तो ऑटोमेटिकली मीन्स that आपका कैंसिलेशन हो जाएगा। वो ऑब्वियस ही बात है भाई, जहाँ से आपका पहचान होना है कि आप कौन हो, अगर आप वही गलत डाल दोगे तो आपको एडमिशन कैसे मिल पाएगा। Similarly we talk about F M S. F M S Covid से पहले तक CAT से पहले ही फॉर्म ओवर कर देता था। दो ही कॉलेजेस ऐसे थे जो CAT से पहले ही फॉर्म ओवर कर देते थे। First one was M D I and second one was आपका ये एफ एम एस। दो ही कॉलेजेस ऐसे थे अर्लियर फेज में। कोविड से बाद में एफ एम एस का सिनेरियो लेट हो गया, जनवरी में चला जाता था, दिसंबर एंड में फॉर्म ओपन होता था और बड़ा late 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 process हो रहा था। अब कुछ ईयर्स के बाद में, कोविड से बाद 2020 के बाद में इस बारी उन्होंने CAT से पहले ही मूव कर दिया है। अब एफ एम एस के साथ में वैसे आइडियली तो नहीं करना चाहिए भाई, जैसा चल रहा था बढ़िया था, जो लोगों का जो कट ऑफ आता, जो परसेंटाइल आता था उस अकॉर्डिंग वो प्लान कर लेते थे कि उनको एफ एम एस भरना है या नहीं भरना। अब क्या है, मुझे पहले से सोच के चलना पड़ेगा कि मेरा इतना परसेंटेज बन सकता है या नहीं, तो बड़ा रिस्की टेक हो जाता है। कुछ स्टूडेंट्स जो एलिजिबल होंगे एफ एम एस के लिए उन्होंने फॉर्म नहीं भरा होगा तो उनका चांस चला जाएगा, एंड जो लोग फॉर्म भर दिए होंगे ऑल दो उनका स्कोर थोड़ा सा कम रह गया होगा, बट क्योंकि सारे लोगों ने फॉर्म नहीं भरा जो एलिजिबल थे, इस वजह से कट ऑफ के नीचे जाने का स्कोप है।
तो अगर आपका स्कोर अगर एक बार भी आप सेवेंटी प्लस रेंज में गए हो मॉक्स के अंदर तो F M S is a good choice. Fees कम है, फॉर्म फीस वन थाउजेंड रुपीज़ है जनरल कैंडिडेट के लिए एंड थ्री फिफ्टी रुपीज़ है कैटेगरी स्टूडेंट्स के लिए। तो मैं तो यही बोलूँगा यार, अगर एक बार साठ प्लस भी गया हो तब भी भर लो, चांस ले लेना चाहिए। इसमें एक और थोड़ा सा चीज़ है कि ये आपका जो first round of criteria, selection criteria है, उसमें आपका कैट के स्कोर पे वेटेज है, साथ ही साथ आपकी जेंडर डाइवर्सिटी पे वेटेज है। तो आपका फोर्टी परसेंटेज वेटेज दे रहे हैं ये वी ए आर सी सेक्शन को, थर्टी परसेंट वेटेज दे रहे हैं आपका डी एल आर सेक्शन को, और थर्टी परसेंट ही आपका वेटेज दे रहे हैं क्वांट्स को। तो अगर आपने वी ए आर सी के बारे में बात करें तो वी ए आर सी का आप प्रिडिक्ट नहीं कर सकते कि आप अगर मॉक्स में बीस ला रहे हो तो आप पेपर में बी बीस ही लाओगे। क्वांट का समझ में आता है, आप एक पर्टिकुलर रेंज में उसी में घूमोगे, डी एल आर में एक पजल शायद ज़्यादा बन जाए, बट वी ए आर सी ऐसी चीज़ है कि मॉक्स में शायद कभी आप बीस भी क्रॉस ना करो और यहाँ पे आप फोर्टी बना दो या फोर्टी फाइव स्कोर बना दो या शायद फिफ्टी स्कोर आपका बन जाए, दैट इज़ अ पॉसिबिलिटी. तो एफ एम एस किसका कब निकल जाए कुछ कह नहीं सकते। अगर प्रिपेयर्ड हो अच्छे से, आपने पूरा शिद्दत से प्रिपरेशन किया, हज़ार रुपये का ही फॉर्म है, बहुत ज़्यादा महंगा नहीं है, चांस ले लेना चाहिए यार, इतना पैसा तो उड़ा ही देते हो कहीं ना कहीं, तो हज़ार रुपये का एक चांस ज़रूर ले लो। बहुत अच्छा कॉलेज है, आर ओ आई सबसे अच्छा। इससे मतलब इससे साथ कंपेयर क्या ही करेंगे हम किसी और कॉलेज को। तो मैं और भी था, स्टूडेंट प्रोफाइल था एंड और सारी बहुत सारी चीज़ें थी इनकी साइट पे, मैंने मुझे ज़रूरी नहीं लगा कि मैं आपके साथ शेयर करूँ वो। आप समझ जाइए, मतलब ये ऐसा कॉलेज है आप इसको छोड़ नहीं सकते, ये उस, उस टाइप का कॉलेज रहेगा। सिलेक्शन क्राइटेरिया, जो फाइनल सिलेक्शन क्राइटेरिया है उसमें आप चेक कर सकते हो, फिफ्टी परसेंट वेटेज कैट स्कोर को देंगे, देन टेन परसेंट टेंथ को, देन टेन परसेंटेज ट्वेल्थ को, देन टेन परसेंटेज एस ओ पी को। एस ओ पी का रोल बहुत ज़्यादा होगा, एस ओ पी लिखना होगा। अगर आप में से कोई ऐसा है जिसको एस ओ पी का बारे में अभी आइडिया नहीं लग रहा, तो अभी कुछ दिन पहले हमने एस ओ पी रिलेटेड एक वीडियो अटैच किया था, अगर आपने वो नहीं देखा है तो ज़रूर एक बार देख जाओ, उससे आपको पूरा क्लैरिटी मिल जाएगा कैसे आप एस ओ पी बना सकते हो। और इफेक्टिव एस ओ पी होगा तो आपका एडवांटेज बन जाता है बहुत ज़्यादा, क्योंकि इसका रोल है भाई दस परसेंट डायरेक्ट वेटेज है। सिमिलरली एक्सटेम्परी फाइव परसेंट है, पर्सनल इंटरव्यू पंद्रह परसेंट है, मतलब ये सब काम भी आएंगे। टेंथ एंड ट्वेल्थ का ज़्यादा डिफरेंस क्रिएट नहीं होगा क्योंकि सेवेंटी फाइव परसेंट ऑलमोस्ट होता ही है स्टूडेंट्स का, तो ज़्यादा डिफरेंस नहीं आएगा, बट इन सारी चीज़ों का रोल है अच्छा खासा, तो इसके ऊपर फोकस करना होगा। तीस परसेंट वेटेज है यहाँ पे। सिमिलरली अगर फीस स्ट्रक्चर की बात करते हैं, ये आप चेक कर सकते हो। यहाँ पे आपकी सीट्स हैं जो कैटेगरी स्टूडेंट्स के लिए टोटल 251 सीट्स हैं, जिसमें अनरिजर्व्ड है 101, बाकी कैटेगरीज को बिलोंग करती हैं डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज को। अगर आप किसी पर्टिकुलर कैटेगरी को बिलोंग करते हो तो आप वो चीज़ के थ्रू अप्लाई कर सकते हो, आपको वैलिड डॉक्यूमेंट चाहिए होंगे उसके लिए। Similarly we move further, S P Jain बहुत ज़्यादा अच्छा कॉलेज, मतलब आ, ऐसा कॉलेज है कि अगर आप इसको टीयर वन के अंदर रख रहे हो तो वो आपका एकदम बेस्ट डिसीजन होगा कि यार हाँ, वन ऑफ द कॉलेज, अगर मेरे पास में मुझे टीयर वन में ही जाना है तो क्या एस पी जैन वो कॉलेज होगा जिसको मैं कंसिडर करूँ? डेफिनेटली ये वन ऑफ द कॉलेज है जो आप कंसिडर ज़रूर करिए, इसको मत छोड़िएगा। एस पी जैन दो राउंड्स में एडमिशन लेता है। फर्स्ट वन इज आपका प्रोफाइल बेस्ड। प्रोफाइल बेस्ड में कैच ये है कि आपका कैट होते ही कुछ दिनों के बाद में आपको प्रोफाइल बेस्ड कॉल्स आ जाएंगी, बट इंटरव्यू के बाद में आपको कैट का जो स्कोर होगा, या इंटरव्यू में भी आपका इंटरव्यू से पहले ही कैट का स्कोर आ चुका हो, तो आपको 75 in VARC minimum, 75 percentile in VARC, 75 percentile in your DLR section and 75 percentile in आपका क्वांट सेक्शन एंड ओवरऑल आपका 85 परसेंटाइल होना चाहिए। 85 परसेंटाइल अप्रॉक्सीमेटली 45-50 के अंडर बन जाता है, तो उतना आपका होना चाहिए। अगर आपका प्रोफाइल एक्स्ट्राऑर्डिनरी है, आपका वर्क एक्सपीरियंस अच्छा है, आपने स्पोर्ट्स में कुछ किया हुआ है, आपका अकेडमिक्स अच्छा है, तो डेफिनेटली आपका यहाँ पे चांस बन जाता है और प्रोफाइल बेस्ड में आप इसमें सिलेक्शन ले सकते हो। अगर विदाउट प्रोफाइल की बात करें, मतलब प्रोफाइल का कम जो आपका स्कोर बेस्ड सिलेक्शन है, उसमें भी अर्लियर कट ऑफ्स रहते थे 99 परसेंटाइल्स के क्लोज, अब चेंज हो रहा है, क्राइटेरिया चेंज हो रहा है, 3-4 साल से देख रहे हैं। लास्ट ईयर तो 97, 96 परसेंटाइल पे भी स्टूडेंट्स को कॉल्स थी प्रोफाइल कम स्कोर बेस्ड में। तो आप ये एक्सपेक्ट करके चल सकते हो कि आपका कॉल बन सकता है 95 प्लस परसेंटाइल्स पे भी, अगर साथ में आपका प्रोफाइल भी थोड़ा बहुत एड ऑन हो जा रहा है और साथ में आपके स्कोर्स भी हैं, क्योंकि यहाँ पर प्रोग्राम ऐड हो गया। मैं बता देता हूँ। अच्छा, लास्ट डेट टू अप्लाई इसका भी ट्वेंटी सेकेंड नवंबर है, एफएमएस का भी ट्वेंटी सेकेंड नवंबर था और एफएमएस उसका एमडीआई का भी ट्वेंटी सेकेंड नवंबर था। एमडीआई में एक कैच था कि फाइव पी एम तक ही आप फिल कर सकते हो, उससे बाद नहीं। देन एडमिशन प्रोसेस आप ये चेक कर सकते हो, ये सारी चीज़ें, टू राउंड्स ऑफ इंटरव्यूज होगा एंड सो ऑन। हमारे पास में एक पीजीडीएम प्रोग्राम है, एक पीजीडीएम बीएम प्रोग्राम है। सीट्स बढ़ाने के लिए किया गया कि बीएम के अंदर वो सीट्स ऐड कर दी गई हैं, अदरवाइज इन दोनों में कोई डिफरेंस नहीं है। दोनों के दोनों प्रोग्राम के लिए आप अप्लाई करिए, कोई दिक्कत परेशानी नहीं है। यहाँ पे बैच साइज है टू फोर्टी का, यहाँ पे बैच साइज है वन ट्वेंटी का, ठीक है। मेन क्या था, रिस्ट्रिक्शन था एसपी जैन पे, वो सीट्स बढ़ा नहीं पा रहा था टू फोर्टी से नॉर्म्स की वजह से, तो उन्होंने बीएम के नेम से एक अलग से चला दिया है जिसमें आपको वन ट्वेंटी सीट्स जो है वो अवेलेबिलिटी में आ जाती है। सिमिलरली if we move further, हमारे पास में आ जाता है आईएफटी। आईएफटी ने गलत किया, गलत ये किया कि यार आईएफटी पहले आईएफटी का अपना एग्जाम कंडक्ट कराता था, उसमें भी बड़े लूप होल्स थे, किसी का सिस्टम प्रॉब्लम, किसी का कुछ प्रॉब्लम, कुछ प्रॉब्लम, रिजल्ट आता था, रिजल्ट में डिलेड, जिसका रिस्पॉन्स शीट आता था, मार्क्स आते थे, लोगों को लगता था इसमें भी कुछ गड़बड़ हुआ है, मैंने इतने टिक करे थे, मेरे इतने करेक्ट होने चाहिए थे, गड़बड़ रहता है। दो तीन साल से देख रहे हैं आईएफटी के साथ प्रॉब्लम चल रहा था बहुत ज़्यादा। तो इस ईयर उन्होंने कहा कि यार हम खुद से अपना एग्जाम कंडक्ट नहीं कराते, क्योंकि एनटीए के थ्रू जो एग्जाम कंडक्ट हो रहा था वो बहुत बहुत ज़्यादा ग्लिचेस से भरा हुआ था, तो उन्होंने काम ही खत्म कर दिया कि चलिए कैट के थ्रू हम एडमिशन लेते हैं। अब आईएफटी का प्रोसेस चलता था अलग, तो दिसंबर जनवरी में अपना जो एडमिशन प्रोसेस होता था उस अकॉर्डिंग कॉल्स आती थी एंड चीज़ें प्रोसीड होती थी। इस बारी उन्होंने ट्वेंटी सेकेंड नवंबर लास्ट डेट रख दिया है फॉर्म फिलिंग का। अब क्या ये खुलेंगे ही नहीं? अब F M S, S P Jain and CAT, इसका एम डी आई ओपन नहीं करने वाला। बट आईएफटी के साथ सीन ये है कि डिपेंड कर जाएगा कि कितने लोगों ने फॉर्म भरा। अगर फॉर्म फिलिंग ही ज़्यादा ना हुआ हुआ तो ये डेफिनेटली फॉर्म दोबारा से ओपन करेंगे, ज़रूर ओपन करेंगे, करना पड़ेगा। क्वालिटी ऑफ स्टूडेंट्स जो है वो ख़राब हो जाएगा अगर ज़्यादा फॉर्म फिलिंग ही ना हुआ तो दोबारा से ओपन कर सकते हैं, बट फिर भी वो रिस्की चांस होगा कि यार भरेंगे या नहीं। एक दिक्कत और है, इसने आईएफटी ने अभी तक यही मेंशन नहीं करा कि भाई सिलेक्शन किस बेसिस पे करने वाले हैं।
अब मे बी उनका 99% वेटेज ही कैट स्कोर पे हो, may be 90% weightage CAT score पे हो। अब जिसका कैट स्कोर ज़्यादा होगा ऑटोमेटिकली उसका स्कोप बढ़ जाएगा। अब मे बी वो 50% वेटेज रख दें कैट स्कोर को और बाकी वेटेज वो रख दें आपकी जेंडर डाइवर्सिटी, एकेडमिक डाइवर्सिटी, बाकी सारे फलाना ढिमाका, वर्क एक्सपीरियंस, वो सब फैक्टर्स पे। तो अगर किसी में वो प्रॉब्लम है तो भाई उसके लिए तो दिक्कत हो जाएगा ना। अब उसको कैसे पता मैं फॉर्म भरूँ या नहीं, मेरे लिए चांस है या नहीं है। तो ये बड़ा गलत बात हो गया। या तो प्रॉपर यार मेंशन कर देते सिलेक्शन क्राइटेरिया क्या है, या डेट बाद में रख लेते। इतना भी क्या जल्दी था पहले फॉर्म लॉन्च लॉन्च करने का। और फॉर्म फीस भी कोई सस्ता है नहीं, फॉर्म फीस भी अच्छा खासा महंगा फॉर्म फीस है। आपको M B A I B में टोटल टू फोर एटी सीट्स मिलती है, जिसमें टू फोर्टी दिल्ली में है, टू फोर्टी कोलकाता में है। Similarly M B A B A में सिक्सटी सीट्स हैं। अब बहुत सारे लोग ये भी पूछते हैं यार कि क्या मुझे बी ए का प्रोग्राम फिल करना चाहिए। देखिए बिजनेस एनालिटिक्स का आप कोई भी टॉप बी स्कूल में अगर एडमिशन लेते हो तो एनालिटिक्स का अभी आ, अब के टाइम में प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है अच्छे लेवल पे। मतलब एनालिटिक्स तो हर चीज़ में ही रिक्वायर्ड है। फ्यूचर में ऑब्वियसली इसका डिमांड इंक्रीज होगा। तो अगर एनालिटिक्स आपको किसी भी टॉप बी स्कूल में ऑप्शन मिलता है और आपका मैथमेटिकली थोड़ा इंटरेस्टेड हो, मैथ्स थोड़ा ठीक है जमता है आपको, तो आप ज़रूर इसको कंसिडर करके चल सकते हो। कोई ख़राब ऑप्शन नहीं है, आईएफटी बहुत अच्छा कॉलेज है। साथ ही साथ अगर आप बी एस इसमें आप इन्वॉल्व होना चाहते हो, आपको इंटरेस्टेड हो बी ए फील्ड में, तो आप डेफिनेटली इसको फिल करिए। बट अगर आपको क्लैरिटी नहीं है, आप मैथ्स में इंटरेस्टेड नहीं हो, मुझे बी ए जाना है नहीं जाना, बहुत ज़्यादा डाइसी है, आप इसको अवॉइड करना चाहते हो, you can do that as well. But B A में इंटरेस्ट हो, मैथ्स में आप इंक्लाइंड हो, तो डेफिनेटली आपको ये भरना ही चाहिए, इसको छोड़िएगा मत। फॉर्म फीस की मैं बात कर रहा था, आप अगर आईबी प्रोग्राम के लिए भर रहे हो थ्री थाउजेंड, अगर आप टू थाउजेंड इसके लिए बी ए प्रोग्राम के लिए भर रहे हो तो, अगर आप कैटेगरी स्टूडेंट हो तो यहाँ पे भी एडवांटेज हो गया भैया, कट ऑफ में भी एडवांटेज है, यहाँ पे भी एडवांटेज है, तो ज़रूर चांस लेके फॉर्म भर दो। जनरल के लिए यार इतना महंगा फॉर्म है, पता नहीं मेरा वो का परसेंटाइल आएगा नहीं आएगा, मॉक्स में आ रहा है बट कैट बड़ा चुभ रहा है, मतलब ये वाला ठीक है, एम डी आई का समझ में आता है यार, हर साल ही कर रहा है, वो क्लैरिटी है, सिलेक्शन क्राइटेरिया पता है। एफ एम एस का टॉप नॉच ऑप्शन है, बंदा कहता है चलो ठीक है यार हज़ार रुपये का फॉर्म है, मैं चांस नहीं लेता, मैं भर लेता हूँ, पता है कि कैट के ऊपर वेट वेटेज ज़्यादा है तो मैं हायर परसेंटाइल लाऊंगा, मेरा चांस बन जाएगा। एस पी जैन क्योंकि प्रोफाइल बेस्ड है, फिर भी समझ में आता है कि यार पहले से प्रोसेस वो स्टार्ट कर लेते हैं, प्रोफाइल के ओरिएंटेड बंदा भर ले। बट I F T ये चुभ रहा है, आई एम नॉट श्योर सिर्फ मुझे ही चुभ रहा है, आपको भी चुभ रहा है, आपको भी चुभ रहा होगा यार ये इतना लंबा चौड़ा फीस। एक तरफ से तो ये है कि यार एम बी एस्पिरेंट्स भरे ही ना ये फॉर्म, तो भरेंगे नहीं तो अपने आप ही नीचे उतरेगा I F T और दोबारा से ओपन करेगा, एंड एक बार दोबारा से ओपन होगा तो फिर वो हर ईयर उसको दोबारा से ओपन करना पड़ेगा। तो बट भर ही लेंगे स्टूडेंट्स भी, ये चीज़ है ना कि वो भर लेते हैं और वो ओपन ना करें और एक अच्छा ऑप्शन उनके हाथ से निकल जाएगा। तो अगर आप डाइसी हो अपनी प्रिपरेशन को लेकर, आप I F T को ना भर के एक चांस लेना चाहते हो, लिया जा सकता है। पाँच हज़ार रुपये बहुत बड़ा अमाउंट है यार, छोटा अमाउंट नहीं है, उसमें दो तीन कॉलेजेस के अलग से फॉर्म भरे जाएंगे, ठीक है। Then if we talk about other options, भाई स्नैप का आपको बाईस नवंबर लास्ट डेट है, भर लेना है उससे पहले पहले, और डिले मत करिए, आपको फॉर्म भर लेना है स्नैप का। देन कॉलेजेस की लास्ट डेट दिसंबर में है, दिसंबर टू थ्री फोर फाइव सिक्स के आसपास, वो आप चेक कर लोगे वो वेबसाइट पे, या मैं भी आपको कमेंट सेक्शन में डाल दूंगा, तो आप वहाँ से चेक कर लेना। फॉर्म भर देना भाई स्नैप का।
और ज़्यादा डिले ना करिए, लास्ट डेट आ चुकी है। क्या मुझे भरना चाहिए या नहीं? अच्छा ऑप्शन है यार बैकअप के लिए। अगर बाय चांस कैट खराब हो गया, कैट ठुक गया आपका, तो SNAP will be there to help you out to get admission in top B schools. MICAT है, अगर आप माइका, माइका फेज वन का फॉर्म भरना चाहते हो तो ट्वेंटी सेकेंड नवंबर लास्ट डेट है, आप भर दो और डिले ना करिए। किसको माई कैट भरना चाहिए? देखो अगर तो आप बहुत ज़्यादा सीरियस हो, एडवर्टीजमेंट में जाना है, कम्युनिकेशन में इंटरेस्ट है, मैं जाना चाहता हूँ, तो आप वन एंड टू दोनों दो, माई कैट वन एंड टू दोनों दो, माइका अच्छा ऑप्शन है। अगर आप उस स्पेसिफिक डोमेन में जाना चाहते हो तो आप इसमें बहुत अच्छा कर सकते हो, अपॉर्चुनिटी वाइज आपको बहुत अच्छा रहेगा। बट अगर आप डाइसी हो कि यार पता नहीं मेरा इसमें इंटरेस्ट है या नहीं है, हाँ मैं एक तरफ से सोच रहा हूँ मुझे मार्केटिंग में जाना है, मैं जा सकता हूँ, मैं सोच सकता हूँ, देन आप ओनली टू देना चाहते हो ओनली टू दे सकते हो। रीजन, कैट, स्नैप, एनमैट एकदम चिपके हुए हैं, बहुत आसपास में वो एग्जाम होने वाले हैं। माई कैट के साथ में और ज़्यादा फोकस करना will be a trouble for you, तो इसको अभी के लिए साइड लाइन कर सकते हो, माई कैट टू दे सकते हो डायरेक्टली। बट अगर आप इंटरेस्टेड हो, फुली इंक्लाइंड हो, पता है भाई मुझे देना ही देना है, तो आपको माई कैट वन एंड टू दोनों के दोनों भर देना चाहिए। इसका एग्जाम पैटर्न अलग है, साइकोमेट्रिक का रोल है, वो मतलब आपका जो मार्केटिंग ओरिएंटेड माइंडसेट है ना, ये ये पेपर आपसे निकलवा लेगा। ये पेपर वैसा ही है, आपसे एप्टीट्यूड नहीं पूछेगा। एप्टीट्यूड के लिए कैट का स्कोर लगेगा कि 88 परसेंटाइल, 90 परसेंटाइल इतना कट ऑफ रहता है, कितना कैट में होना चाहिए apart from your MICAT score, and accordingly you will be able to get admission into this college. Now if you talk about XAT, CAT के बाद भर लेंगे भाई, थर्टीएथ नवंबर है, पहले भरने से बिल्कुल घर के पास में सेंटर मिल जाए या बाद में भरने से घर से बहुत दूर सेंटर मिल जाए, ऐसा नहीं होने वाला। As per availability randomly selection होता है। तो अगर आप लास्ट डे पे भी भर रहे हो, लास्ट डे अवॉइड करिए, उनतीस को भर लेना, अट्ठाईस को भर लेना, या कैट के अगले दिन पे भर लेना, कर सकते हो, कोई दिक्कत परेशानी है नहीं। अच्छा, जैट की अगर बात करें, first program will be B M, business management, automatically सबसे टॉप का ऑप्शन है एक्सएलआरआई का। और एक्सएलआरआई एक ऐसा कॉलेज है जो I M A B C किसी भी वजह से, अब किसी का प्रोफाइल का दिक्कत है, वो भाई ए बी सी में एडमिशन नहीं ले सकता, उसी टक्कर का एक कॉलेज एक्सएलआरआई, यहाँ पे आपको स्कोप बन जाता है। मे बी कैट में किसी स्टूडेंट का डी एल आर की वजह से दिक्कत परेशानी हो गया, डिसीजन मेकिंग का ऑप्शन बहुत बढ़िया है, यहाँ पे डी एल आर है ही नहीं, आपका क्वांट्स होगा, वी आर सी होगा, डिसीजन मेकिंग होगा, और डिसीजन मेकिंग मेक और ब्रेक सेक्शन बन जाता है बहुत सारे लोगों के लिए। आप उस डी एम में एस कर गए तो आप एक्सएलआरआई क्रैक कर सकते हो, चांस बन जाता है। तो थर्टीएथ नवंबर है, इसको भर लीजिएगा, आपके लिए ये भी इंपॉर्टेंट ऑप्शन रहेगा। आई होप सो सारे के सारे पॉइंटर्स के बारे में आपको आइडिया लग गया होगा, पता चल गया होगा कौन सा फॉर्म आपको भरना है कौन सा नहीं भरना। एस पी जैन के लिए आ, मैंने बता दिया। एम डी आई मैं एक बार फिर से रिकॉल कर देता हूँ। अगर मैं बात करूँ एम डी आई का, कट ऑफ आप पकड़ के चलिए 92 93 पे भी चांस बन सकता है इस ईयर। मे बी वो P G D M program के लिए ना बने, बी ए के लिए बन सकता है। एंड बाकी जो आपका प्रोग्राम है आई बी है या आपके पास में एच आर एम है, वहाँ पे आपका चांस बन सकता है। एस पी जैन का बात करें, अगर प्रोफाइल ओरिएंटेड है तो वो बेसिक एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है 75, 75, 75 in each section and overall 85।
सिमिलरली अगर आप विदाउट प्रोफाइल जा रहे हो, मतलब प्रोफाइल कम स्कोर बेस्ड जा रहे हो, तो आप 96 97 परसेंटाइल के आसपास मान के चल सकते हो कि आपका मौका बनेगा। मे बी इस ईयर थोड़ा सा और कम पे वो मौका जो है बन जाए। मतलब मेन कॉलेजेस का फोकस ये हो चुका है यार प्लेसमेंट में दिक्कत आता है, अगर मैं ऐसा स्टूडेंट ले रहा हूँ जो सिर्फ CAT में अच्छा है बाकी चीज़ों में अच्छा नहीं है तो प्लेसमेंट में दिक्कत आता है। तो हर एक कॉलेज का ये एम बन गया कि यार साथ में मैं वो बंदा ऐसा भी देखूँ, इंटरव्यू पे भी वेटेज दूँ, ज़्यादा सारा वर्क एक्सपीरियंस पे वेटेज दूँ, उसके एकेडमिक्स पे वेटेज दूँ, सो दैट मैं वो यूज़र को सिलेक्ट करूँ जो बंदा आके मेरे कॉलेज को आगे लेकर जाए, ना कि मेरे कॉलेज की ग्रोथ को रोके। लॉजिकली ये सिनेरियो है, इसलिए वो प्रोफाइल भी साथ में फोकस पे ला रहे हैं। अब आपका प्रोफाइल में कुछ एक्स्ट्रा नहीं है, बट आप ओवरऑल बड़े लॉजिकल बनते हो, दिमाग चलता है आपका, वो इंटरव्यू के टाइम पे साबित हो जाएगा। तो उस टाइम पे आपको इंटरव्यू में ज़्यादा पॉइंट्स मिल जाते हैं, आप पे आप ऑटोमेटिकली एस कर पाओगे। और आपका CAT स्कोर भी ऑटोमेटिकली ज़्यादा होना चाहिए, सो दैट प्रोफाइल में कुछ नहीं है बट CAT स्कोर अच्छा है, पीआई आपका अच्छा गया, ओवरऑल आपको एज मिल जाएगा। सिमिलरली हमारे पास में आ जाता है F M S. F M S के लिए मैंने जैसे बोला कट ऑफ रहेगा। देखो कट ऑफ भी ऐसा है ना, 99 परसेंटाइल हम बोल दें डायरेक्टली या 99.5 परसेंटाइल बोल दें। अब 40% वेटेज जो है वो वी आर सी पे है। वी आर सी सेक्शन जो है वो टोटल 24 क्वेश्चन आ रहे हैं, 72 मार्क्स का है, तो 40% 72 के हिसाब से निकलेगा। DILR पोर्शन 30% है तो 30% 60 मार्क्स के हिसाब से निकलेगा, क्योंकि टोटल 20 क्वेश्चन आ रहे हैं। अब मे बी वो नंबर ऑफ क्वेश्चन ही बदल जाए, वो तो फिर अलग ही मुद्दा हो गया डिस्कशन का। क्वांट्स के बारे में बात करें, 22 क्वेश्चन आ रहा है, 66 मार्क्स, 30% ऑफ 66 मार्क्स चलेगा। तो मुद्दा समझ में आ गया होगा कि यार अगर आप 99 परसेंटाइल ओवरऑल देखोगे कि यार हाँ इतना लाने पे हो जाएगा, नहीं। अब आ, क्या फीमेल कैंडिडेट्स को 5 मार्क्स डायरेक्टली एक्स्ट्रा मिलने वाले हैं। अब मेल स्टूडेंट्स को 100 आउट ऑफ 100 होने वाला है कि ये 100% फिगर आउट होगा आउट ऑफ दिस 100। फीमेल के लिए 105 बनने वाला है, ऊपर न्यूमरेटर में 5 एक्स्ट्रा मिलने वाला है, तो उनको भी एडवांटेज हो जाएगा, कम स्कोर पे भी वो कॉल बन सकता है जेंडर डाइवर्सिटी को प्रमोट करने के लिए। Then I F T, I F T का कुछ पता नहीं, कुछ अता पता नहीं, मे बी CAT के ऊपर अलाइन हो जाए, मे बी प्रोफाइल के ऊपर फोकस हो जाए। बीच में वो बहुत ज़्यादा प्रोफाइल पे फोकस करने लग गए थे 2-3 साल पहले, अभी दोबारा से वो एग्जाम के ऊपर फोकस करने लगे हैं। अब इस ईयर क्या सिनेरियो होगा, सिलेक्शन क्राइटेरिया कुछ अता पता नहीं है। तो अगर आप इसको मिस करना चाहो किसी भी रीज़न की वजह से आप कर सकते हो। आई होप सो आपको सारे के सारे पॉइंट्स क्लियर हो चुके होंगे। So that is all from my side. अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल, हेल्पफुल लगा होगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा। आप लोग वीडियो को लाइक किए बिना चले जाते हो, प्लीज़ वो ज़रूर कर देना। That will be all from my side. Thank you, bye bye.